मार्केट जो दिखा रहा है अठारह हज़ार दो सौ सात माने मीन्स अठारह हज़ार दो सौ में कंस्ट्रक्टिव कुछ नहीं हो रहा है। ऐसा पैटर्न तैयार कर दिया है, ऐसा पैटर्न में लग रहा है अठारह हज़ार दो सौ पार करना मुश्किल है। तो अब भी अठारह हज़ार दो सौ पार करता करे भी इसमें <clears throat> जैसा सेलिंग आ रहा है पैटर्न में देख रहा है तो इसमें अठारह हज़ार नौ सौ अभी नहीं जाएगा, अठारह हज़ार पचास माने एटीन थाउजेंड फिफ्टी में लग रहा है मार्केट कुछ दिन बाद ही आ जाएगा। उसके बाद कौन सा स्ट्रक्चर हो रहा है देखना है, उसके बाद देखना है अच्छा स्ट्रक्चर आएगा तो अठारह हज़ार नौ सौ के लिए लग रहा है टू वीक तो लगेगा। अभी तो डाउन साइड में थोड़ा मार्केट जाएगा, थोड़ा one hundred eighteen thousand three hundred जा सकता है, बट वहाँ पे सेलिंग आएगा, ज़रूर सेलिंग आएगा। तो वहाँ पे अठारह हज़ार तीन सौ मार्केट आएगा तो हम हमारा सेलिंग करना है। स्ट्रक्चर अच्छा नहीं रहेगा तो सेलिंग में आना है। अभी एटीन थाउजेंड फिफ्टी तक सेलिंग अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार दो सौ जो ही आएगा उसमें सेलिंग आना है। अठारह हज़ार पचास एटीन ज़ीरो फाइव ज़ीरो तक सेलिंग की टारगेट रहेगा। किसी स्टॉक में ऐसा nifty की तरफ होगा तो उसमें भी ऐसा करना है। अभी तो मार्केट एटीन थाउजेंड फिफ्टी में अच्छा स्ट्रक्चर बनाएगा तो तब बाइंग करना है, तब एटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के लिए जा सकता है। टू वीक तो लगेगा ही लगेगा, ऐसा लग रहा है, ऐसा स्ट्रक्चर बन रहा है। जो अच्छा स्ट्रक्चर था उसको आज ब्रेक कर दे रहा है। लग रहा है एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर जाना मुश्किल है, तब भी जाएगा तो वन हंड्रेड और भी जा सकता है, बट वहाँ पे जाकर फंसाएगा और कुछ नहीं होगा। ऐसा नहीं है मार्केट एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के चला जाएगा। तब भी देखना है हमारा नास्डाक जो ग्लोबली मार्केट अच्छा रहेगा तो हो सकता है। कल ग्लोबली मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं दिया है तो सेलिंग प्रेशर बहुत है ग्लोबली, इसलिए हमारा मार्केट भी धीमे धीमे ऐसा ही हो रहा है। पहले तो सेलिंग में आएगा, उसके बाद ऊपर में जब ग्लोबली स्ट्रांग हो जाएगा अपडेट देते रहेंगे। अभी तो सेलिंग के लिए एटीन थाउजेंड फिफ्टी के लिए दिस वीक के लिए ऐसा टारगेट होगा तो ऐसा टारगेट फुलफिल्ड हो जाएगा तो एटीन एटीन थाउजेंड फिफ्टी में फुलफिल्ड हो जाएगा तो उसके बाद देखना है स्ट्रक्चर रहेगा तो तब हम लोग अपसाइड में जाएंगे। तब नास्डैक देखना है या डाउ फ्यूचर्स देखना है, ग्लोबली मार्केट ठीक रहेगा तो, नहीं तो अभी इतना ज़्यादा बाइंग में स्टॉक में नहीं आना है, ऐसा नहीं तो फंस जाएगा हम लोग। Okay, thank you.